भारत का इतिहास बहुत लंबा और सम्रिथ है यह इतिहास लगभग 5000 वर्षों से भी पुराना है और अनेक युगों में विभिन शक्तियों, सम्राज्यों और संस्कृतियों को देखा है भारत के इतिहास में कई आवश्यक घटनाएं और लोगों के क्रांतियां हैं जो इस देश को आज की स्थिती तक पहुँचाने में महत्वपून हैं आए जानते हैं वैदिक युग लगभग 1500 इसा पूर्व से 500 इसा पूर्व तक भारत के इतिहास का प्रारंभिक दौर है इस युग में वेदों का रचना और प्रचार हुआ जिन में ग्यान, धर्म और यग्यपर बल दिया गया रगवेद, सामवेद, यजुरवेद और अथर्ववेद इस समय लिखे गए नमबर टू, मौर्य समराट मौर्य समराट 322 इसा पूर्व से 180 इसा पूर्व तक भारत के इतिहास का एक प्रमुख युग है इस समय चंद्रगुप्त मौर्य ने इस दौरान भारत में महानशासक बनाया और अशोक मौर्य का समय धर्म, अहिंसा और विस्तरित समराज्य के संदर्भ में प्रसिध है अशोक द्वारा कालिंग युद्ध के बाद उसने धर्म की प्रेर्णा से अहिंसा और शांती दूती को प्रचारित किया गुप्त समराट गुप्त समराट तीन सो बीस सी से पांच सो पचास सी तक भारत के इतिहास का स्वर्ण युग माना जाता है इस समय कला, साहित्य, विज्ञान और संस्कृती में विशेश प्रगती हुई समुद्र गुप्त और चंद्र गुप्त द्वितिय विक्रमादित्य के समय में गुप्त समराट ने शक्ती और संस्कृतिक उन्नती का महत्वपूर्ण स्थान ग्रहन किया इस समय प्रसिद्ध रहे दिल्ली सल्तनत ने सामाजिक, धार्मिक और संस्कृतिक परिवर्तन लाया और इसलामी संस्कृति को देश में प्रचारित किया 5. मुगल समराट्य 1526 CE से 1858 CE तक भारत के इतिहास का एक महत्वपूर्ण युग है बाबर, अकबर और और औरंग जेव जैसे महानशासकों ने इस समय भारत पर अधिकार स्थापित किया मुगल काल में संस्कृति, संगीत, कला और वास्तुकला में विशेश विकास हुआ ताज महल, लाल किला और फतेहपुर सीकरी जैसी इमारतें इस समय की प्रमुक प्रतीक है 6. ब्रटिश राज 1858 CE से 1947 CE तक भारत ब्रिटिश राज के अंतरगत था अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी ने भारत पर अधिकार स्थापित किया और बाद में इसे ब्रिटिश क्राउन द्वारा संचालित किया गया इस समय भारत पर विद्रोग, क्रांतियां और स्वतंतरता अंदोलन हुए जिनमें महात्मा गांधी, जवाहरलाल नहरू और भगत सिंह जैसे महान नेताओं ने महत्वपून भूमी का निभाई भारत ने 15 अगस्त 1947 को स्वतंतरता प्राप्त की और आजाद हिंदुस्तान के रूप में अस्तित्रों में आया इसके बाद भारत का इतिहास और प्रगती आगे बढ़कर आज तक चलता रहा है भारत के इतिहास में अनेक घटनाएं, युद्ध, सामाजिक सुधार और उन्नती के समर्पन हैं जो इस देश को आज का रूप दिया है अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेर और अपना सुछाव कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और जाते जाते सब्सक्राइब भी करते जाए